Hello everyone, hi, good morning. कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों? मेरा नाम है उर्वशी जोशी और ये है मेरा channel triple three Highpriestess. हो सकता है ये वीडियो आप आफ्टरनून या इवनिंग में देख रहे हो। जब भी आप ये वीडियो देखें आपका समय बहुत ही अच्छा हो। आज का जो दोस्तों टॉपिक है उसका नाम है लाइट वर्क की शुरुआत कहाँ से होगी। जितने भी लोग इस प्रोसेस में हैं स्पिरिचुअल अवेकनिंग के, हर पर्सन जो है अपने सोल पर्पस को समझने की कोशिश कर रहा है। चाहे वो 20 से 30 साल के लोग हो, चाहे वो 30 से 40 साल के लोग हों, चाहे वो 40 से 60 के बीच के लोग हों, हर पर्सन अपने सोल पर्पस को समझने की कोशिश कर रहा है। मेरे पास जितने भी लोग आते हैं, कोई लोग पूछते हैं मैम मेरा सोल पर्पस क्या है, कोई बोलते हैं मैंने अपना सोल पर्पस ढूंढ लिया है, कोई कहता है मैं ऑलरेडी अपना सोल पर्पस कर रहा हूँ या कर रही हूँ। तो बेसिकली सभी जो है इस जर्नी में वो उस कार्य को करना चाहते हैं जिसके लिए उनको अंदर से इतनी स्ट्रॉन्ग कॉलिंग आ रही है। बेसिकली लाइट वर्क करना चाहते हैं, है ना। तो उसी को अब कुछ लोग जिनको समझ आ गया, जो ऑलरेडी कर रहे हैं, उनके लिए तो चलो सब ठीक है, बढ़िया, उनको पहुँच गए वो अपने कार्य तक। बट वो लोग जो सोल पर्पस को ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं, उनको समझ नहीं आ रहा कि इनर कॉलिंग तो बहुत स्ट्रांग है, पर करे क्या, कहाँ से शुरुआत होगी, उनके लिए ये वीडियो है, ठीक है। तो देखो बेसिकली आप लाइट वर्क करना चाह रहे हो, रोशनी फैलाना चाह रहे हो, पॉजिटिविटी बढ़ाना चाह रहे हो, है ना, डार्कनेस को हटाना चाह रहे हो, रोशनी फैलाना चाह रहे हो बेसिकली अपने कार्य से। और आपको लगता है और आपको अंदर से कॉलिंग आती है कि यही मेरा कार्य है, इसको मुझे ज़रूर करना है। तो इसकी शुरुआत कहाँ से होगी? अगर आप बैठे-बैठे सोचते रहते हो कि इसकी शुरुआत कहाँ से होगी, तो इसकी शुरुआत जो है वो खुद आपसे ही होगी। ये जो आप डार्कनेस को हटाना चाह रहे हो, लाइट को लाना चाह रहे हो सोसाइटी में, समाज में, अपने कार्य को करके, जिस भी क्षेत्र से आप जुड़ के कार्य करोगे, इसकी जो पहली शुरुआत है वो आपकी खुद से होगी। जब आपको पहली बार ये कॉलिंग आने लग गई है ना कि मेरा कोई काम है और मुझे पॉजिटिविटी बढ़ानी है, मुझे लाइट वर्क करना है, तो यहाँ की शुरुआत आपने खुद से करनी है। सबसे पहले आपने अपने अंदर की डार्कनेस को हटाना है, उसके ऊपर काम करना है। बट उसको करने के लिए पहले तो आपका ऑब्जर्वर होना बहुत ज़रूरी है, है ना। अगर आप अपने अपनी डार्कनेस को क्या आप समझ पाते हो कि मेरे अंदर क्या ऐसी चीज़ है जो गलत है, जो अत्यधिक हो रही है, है ना। अब जैसे गुस्सा है, डिज़ायर है, ये अपने एक लेवल तक रहे तो ये ख़राब नहीं है, लेकिन अगर ये बहुत ज़्यादा हो रही है, आपके सर पे चढ़ी हुई है, आप इसकी वजह से दुखी हो रखे हो या औरों को दुखी कर रहे हो, तो इसका मतलब कुछ ना कुछ डार्कनेस आपके साथ जुड़ी हुई है जो आपको कंट्रोल कर रही है, जो आपको पागल कर रही है। तो शुरुआत कहाँ से करनी है लाइट की? पहले खुद से शुरुआत करनी है। सबसे पहले आपने अपने अंदर की डार्कनेस इसको पहले जो ओवर हो रखी है उनको आपने हटाना है। और सच बता रही हूँ, जैसे जैसे आप खुद के ऊपर काम करते हो ना, आपके अंदर वो प्रकाश बढ़ता चला जाता है, बढ़ता चला जाता है, बढ़ता चला जाता है। आप खुद पे ही लाइट वर्क कर रहे हो बेसिकली ना। तब आप क्या होता है, खुद भी आप बड़े पॉजिटिव हो जाते हो, और बड़े नॉलेजेबल हो जाते हो, बड़े ईश्वर से अपने आप को कनेक्ट फील करते हो, बहुत सारी चीज़ें आपकी अपने आप ही मैनिफेस्ट होती रहती है, आपके ब्लॉक्स हट जाते हैं, आपके कार्य आराम से बनते रहते हैं, आपके घर में बड़ी पॉजिटिविटी होने लग जाती है। आपके घर में अगर कोई बहुत ही ज़्यादा नकारात्मक विचार वाले लोग थे या नकारात्मक माहौल था, वो भी चेंज होने लगता है। प्लस अचानक से आपकी वजह से सोसाइटी को भी बेनिफिट होने लगता है। मतलब आप अपने आप ही उन कार्यों तक पहुँचने लग जाते हो जो ईश्वर ने या आपने खुद अपने लिए लिखवा के लाए थे कि मैं ये कार्य करूँगा या जो भी आपका सोल पर्पस है, अपने आप ही आप पहुँचने लग जाते हो या लोग ही आपकी तरफ आने लग जाते हैं। उनको आप में लाइट दिखती है, रोशनी दिखती है, प्रकाश दिखता है, ज्ञान दिखता है, उनको लगता है कि ये पर्सन हमें निकाल सकता है इस चीज़ से, हमारे दुखों से। तो मतलब शुरुआत देखो बंदे को सिर्फ खुद से करनी है, खुद में लाइट को आने देना है, खुद में प्रकाश को आने देना है, खुद में परमात्मा के प्रकाश को आने देना है। खुद के ऊपर उस बंदे ने काम किया, खुद के ऊपर लाइट वर्क किया और उसके जो फल है उसको खुद में भी दिखेंगे, परिवार में भी दिखेंगे, सोसाइटी में भी दिखेंगे। तो अगर आप में से कोई बैठ के ये सोचता है कि लाइट वर्क की शुरुआत कैसे होगी, कहाँ से होगी, कैसे करूँगा मैं सोल पर्पस में, कहाँ जाऊँ जो मैं करना चाहता हूँ, तो इसकी शुरुआत आपने सिर्फ और सिर्फ खुद से करनी है। और फिर आप कुछ ही महीनों बाद या कुछ ही सालों बाद मिरेकल अनुभव करोगे। आप में खुद में भी परिवर्तन आएगा, पॉजिटिविटी, ज्ञान सब आएगा, आपके घर में भी बहुत पॉजिटिव चेंजेस आएंगे और सोसाइटी में भी आपकी वजह से। ठीक है, तो ये था मेरा आज का वीडियो। लाइट वर्क की शुरुआत कहाँ से होगी, आपसे ही होगी। तो स्टार्ट करते हैं अपने पे काम। और ये था मेरा आज का video. Thank you so much, bye bye, take care.